हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम पुरानी बेकार बेडशीट से और ये देखिए इस तरीके के जो प्लास्टिक बैग होते हैं ना, चावल पे आते हैं या फिर आटा वगैरह जब हम ख़रीदते हैं तो ये इस तरीके के जो प्लास्टिक बैग होती है वो आती है और उसको हम अक्सर फेंक देते हैं। तो इन्हीं से ना बहुत ही प्यारा सा स्टोरेज बैग हम बना के रेडी करेंगे, बिना फोम, बिना अस्तर, बिना चेन के, और जिस पे ना आप बहुत सारे कपड़े स्टोर करके रख सकते हैं, कंबल, साड़ी, कपड़े, खिलौने। तो ये देखिए दो पैकेट मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ और यदि आपके पास इस तरीके के पैकेट नहीं है तो आप किसी भी प्लास्टिक की बोरी का यूज कर सकते हैं। तो मैंने ये दो पैकेट को जोड़ के ये देखिए एक सिंगल पीस बना लिया है। तो लंबाई चौड़ाई हमको बराबर रखना है, तो उसी साइज पे मैंने ये देखिए कपड़े को भी कट कर लिया है बेडशीट के। आपके पास बेडशीट है, साड़ी है तो आप किसी भी कपड़े से स्टोरेज बैग बना के रेडी कर सकते हैं। मेरे पास बेडशीट थी तो मैं बेडशीट से इस स्टोरेज बैग को बना के रेडी कर रही हूँ। अब ये देखिए मैंने नीचे बोरी रखी थी और ऊपर मैंने कपड़ा रखा था बेडशीट का, और चारों तरफ से मैंने सिलाई लगा ली और बीच बीच पे भी सिलाई लगा के एक सिंगल पीस इस तरीके से हमको बना के रेडी कर लेना है। और अब मैं आपको ना इसकी लंबाई चौड़ाई बताती हूँ। तो ये देखिए 29 इंच बाई 29 इंच इसकी लंबाई भी है और चौड़ाई भी है। अब हमको क्या करना है कि इसके चारों तरफ हमको 8 इंच बाई 8 इंच के बॉक्स बना के रेडी करना है। तो ये देखिए इस तरीके से चौक से हम निशान लगा लेंगे। 8 इंच बाई 8 इंच का ऐसा बॉक्स हमको बनाना है चारों तरफ। और बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी कि आप बेकार कपड़ों से, बेकार बोरी से बहुत ही प्यारा सा ना स्टोरेज बैग बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं और अपने घर के जो कपड़े होते हैं उनको अच्छे से व्यवस्थित करके रख सकते हैं। तो ये देखिए ये मैंने चारों तरफ निशान लगा लिया। अब इस तरीके से हम ये देखिए कटिंग कर लेंगे। तो मैं चारों तरफ पहले कटिंग कर लेती हूँ। और फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है आप कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। आपके जब प्यारे प्यारे कमेंट आते हैं ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। और आप मेरे वीडियो को किस कंट्री से वॉच कर रहे हैं आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए इस तरीके से ये जो कॉर्नर हमने कट किया था तो उनको जोड़ के हमको एक सिंगल पीस बना के रेडी कर लेना है। तो ये जो सिंगल पीस बन के रेडी हुआ है वो 16 इंच बाई 16 इंच का है। अब इसी के साइज पे हमको शॉपिंग बैग या फिर आपके पास कोई कपड़ा है बेडशीट का या फिर साड़ी का तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सेम साइज पे शॉपिंग बैग को कट कर लिया। अब इसको कैसे रखना है देखते हैं। तो ये देखिए नीचे मैंने शॉपिंग बैग रखा है और ये जो हमारा सिंगल पीस था मैंने उसको उल्टा करके रखा है। ये देखिए अब इसके चारों तरफ ना हम सिलाई लगाएंगे और थोड़ी सी जगह को छोड़ देंगे। और फिर ये देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसके जो चारों कॉर्नर थे ना उनको थोड़ा-थोड़ा हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से कटिंग मैंने कर ली है। अब इसको पलट के हमको रेडी कर लेना है।
तो ये देखिए इस तरीके से हमने पलट लिया। अब ये जो खुला हुआ पार्ट है उस पर भी हमको सिलाई लगा देना है और चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे और बीच बीच पे भी सिलाई लगा के एक सिंगल पीस हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए ये इस तरीके से एक सिंगल पीस हमारा बनके रेडी हो जाएगा। इस तरीके से हमको कटिंग करके कंप्लीट कर लेना है। अब किसी भी तरफ आप ट्रांसपेरेंट सीट को लगा सकते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए निशान लगा लेंगे और ये देखिए किनारों पे हमको ढाई इंच पे ऐसा मैंने निशान लगाया, तो दोनों तरफ हमको ढाई इंच ढाई इंच इस तरीके से ये देखिए किनारों पे निशान लगा के फिर बीच का जो भी कपड़ा है ना उसको हम कट कर देंगे। तो ये देखिए अब इसी के साइज से थोड़ी बड़ी हमको एक एक इंच ना चारों तरफ हमको बड़ी ट्रांसपेरेंट शीट लेना है। तो ये जो ट्रांसपेरेंट शीट थी ना वो लेगी पे आया था, ये कवर लेगी जब आई थी मैंने ख़रीद के लाया था, तो ये ट्रांसपेरेंट शीट उस पर निकली थी। तो यदि आपके पास भी कोई लेगी है आप ख़रीद के लाते हैं या कोई कपड़े पे इस तरीके की जो ट्रांसपेरेंट शीट आती है तो आप उसको फेंका मत करिए, उसको आप यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ये जो नीचे के जो कॉर्नर थे उनको थोड़ा-थोड़ा कट कर दिया है और फिर कपड़े को अंदर की तरफ ये देखिए ऐसे फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारी ट्रांसपेरेंट शीट कपड़े पे अटैच हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पे अब नीचे की तरफ जो भी प्लास्टिक एक्स्ट्रा थी उसको हम कट कर देंगे। और ये जो प्लास्टिक है ना जो लेगी पे आ, आई थी वो बहुत ही अच्छी प्लास्टिक है। तो ये देखिए अब यहाँ पे हमको मैंने ना पाइपिंग पट्टी कट कर ली है यहाँ पे, तो किसी भी साड़ी का बेडशीट का कपड़ा आप यूज कर सकते हैं। अब ये देखिए तो ये जो किनारे हैं तो इसी के साइड से मैंने पट्टी कट करी थी और तीन इंच चौड़ी मैंने यहाँ पे ये पाइपिंग के लिए पट्टी ली है। तो ये देखिए डबल करके मैंने पट्टी को रखा है और एक सिलाई हम लगा लेंगे। और सिलाई लगाने के बाद हमको क्या करना है, कपड़े को पलट के पाइपिंग पट्टी हमारी बनके रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए एक सिलाई हमने लगा ली। अब ये देखिए इस तरीके से इसको पलट देंगे अंदर की तरफ और एक सिलाई फिर हम और लगा लेंगे। तो इसी तरीके से हमको चारों तरफ पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर लेना है। और बिल्कुल आसान तरीके से ना आप कपड़े रखने के लिए इस तरीके का बैग बना सकते हैं और इससे भी और बड़े साइज पे आप बैग बना के रेडी कर सकते हैं सेम तरीके से। और ये जो बैग हम जो बना रहे हैं ना तो ये भी बहुत बड़े साइज पे बन के रेडी होता है। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमने पाइपिंग पट्टी लगा ली। अब ये देखिए फ्रेंड्स जैसे मैं कपड़ों को पकड़ रही हूँ तो ये देखिए ऐसे पकड़ के मैं पिनअप कर रही हूँ, तो जैसे मैं पिनअप कर रही हूँ ना वैसे ही हमको सिलाई लगा के रेडी करना है। तो ये देखिए चारों तरफ ये कपड़ों को पकड़ के हम ऐसे पहले पिनअप कर लेंगे और फिर हम सिलाई लगा लेंगे। तो जिससे क्या होगा कि सिलाई में जो फिनिशिंग वगैरह है वो अच्छे से आएगी। तो ये देखिए चारों तरफ ऐसे मैंने पिनअप कर लिया है। अब मैं आपको सिलाई लगा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा के ले आया है। तो इस तरीके से ये रेडी हो जाएगा। अब इसको पलट लेंगे हम और एक बार हमको और सिलाई लगाना है, तो जिससे कि ये जो धागे वगैरह हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे और इसका जो बेस है वो बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। तो चारों तरफ कॉर्नर पे ये देखिए थोड़ा थोड़ा कपड़ा पकड़ के हमको एक एक सिलाई लगा लेना है, तो जिससे ये जो हमारा ऑर्गेनाइज़र है ना इसका बेस बहुत ही अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा के ले आया है, तो ये बैग हमारा बन के रेडी हो गया है। अब ये जो हमने ये एक सिंगल पीस बना के रेडी किया था जोड़ के, तो उसको इस तरीके से नाप लेंगे और थोड़ा इसका जो साइज़ था ना वो बड़ा हो रहा था, तो इस तरीके से फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमको वेलक्रो लेना है, तो ये देखिए यहाँ पे हम दो वेलक्रो को इस तरीके से लगा के रेडी करेंगे। तो ये देखिए पहले हम ये जो हमने फ्लैप के लिए जो कवर बना के रेडी किया था ना ढकने के लिए, तो पहले हम उस पे वेलक्रो लगा लेंगे। तो पहले मैंने ये देखिए इस पे मैंने वेलक्रो लगा ली है, ये जो सिंगल पीस हमने रेडी किया था। और मैंने ये देखिए किनारे किनारे पे पकड़ के सिलाई भी लगा के ज्वाइन कर लिया है इसको। अब इस तरीके से ये देखिए नाप के हम वेलक्रो लगाएंगे, तो पहले हम इस तरीके से नाप के निशान लगा लेंगे चौक से, और फिर जहाँ पे हमने निशान लगाया है तो वहाँ पे हम वेलक्रो लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने वेलक्रो भी लगा ली है और ये हमारा बैग बनके रेडी है। अब इस पे हमको लगाना है हैंडल। तो ये जो हमने बैग कट किए थे तो उससे ये देखिए इस तरीके की जो पट्टी निकली थी, तो इसी को हम यूज कर लेंगे। या तो फिर आपके पास इस तरीके की पट्टी नहीं है तो आप कपड़े से पट्टी बना के हैंडल बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इनको हम लगा लेंगे, दोनों तरफ लगा लेंगे नाप के बीच सेंटर पे। तो ये देखिए मैंने हैंडल भी लगा के रेडी कर लिए हैं। और आप ना कपड़े को फोल्ड करके भी हैंडल बना के लगा सकते हैं। तो ये हमारा बैग बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। इस स्टोरेज बैग पे आप कंबल स्टोर कर सकते हैं, बच्चों के कपड़े स्टोर कर सकते हैं, खिलौने स्टोर कर सकते हैं। अपने हिसाब से आप इस पे चीज़ों को स्टोर करके रख सकते हैं और बहुत ही अच्छे साइज पे बन के रेडी हुआ है। और इस बैग को मैंने साड़ी रखने के लिए बनाया है, तो मैं रखूँगी इस पे साड़ी।
और इसके अंदर आप ना बहुत सारी साड़ियाँ रख सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे साइज पे बना है, बहुत बड़े साइज पे ये बैग बन के रेडी हुआ है। तो आप भी बहुत ही आसान तरीके से बिना चैन के, बिना फोम के, बिना अस्तर के इस तरीके का बैग घर पर ही बना के रेडी कर सकते हैं। और इस तरीके के जो बैग होते हैं ना वो मार्केट पे बहुत ही महंगे मिलते हैं। तो ये देखिए ये हमने इसके अंदर बहुत सारी साड़ियाँ रख दी है और ये जो हमने सीट लगा के रेडी की है ना तो उससे हमको दिखाई भी देगा कि इसके अंदर हमने कौन-कौन से कपड़े रखे हैं। तो बहुत ही जल्दी ये बन के रेडी हो जाता है। यदि आपको भी बिना चैन के स्टोरेज बैग बनाना है तो इस तरीके का बैग आप बना के रेडी कर सकते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में नए आइडिया के साथ। Thank you.